हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज जो है कि बिहार मद्य निषेध सिपाही के लिए जो न्यू भर्ती आई हुई है, प्रैक्टिस सेट नंबर थर्ड लेके आए हुए हैं, क्योंकि इससे पहले ऑलरेडी हम सभी टू प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये GK GS का प्रैक्टिस सेट है, डेली आप सभी को 50 क्वेश्चन दिया जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। और 50 क्वेश्चन में आप सभी कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और आप सभी के लिए एप्लीकेशन पे भी क्लासेस चल रहे हैं, तो जो ज्वाइन करना चाहते हैं, कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं, टारगेटेड वही है, ध्यान रखिएगा आप सभी जाके ज्वाइन कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। ज्वाइन कैसे करना है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और एप्लीकेशन का भी लिंक है, तो वहां से जाके डायरेक्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस प्रैक्टिस सेट को। आइए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, परिद्योत जो फ्रेंड वो किसका राजा था? इसका पूरा नाम है चंद परिद्योत, ध्यान रखिएगा आप सभी, ये किसका राजा था? राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे अवंती का राजा था, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन में सी, सॉरी ऑप्शन में डी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे। क्वेश्चन की जाने कहाँ का राजा था? अवंती का। अगला क्वेश्चन है, हूण राजा तोरमन को ओलिकारा राजा ने डैश पराजित किया था। तो किसने पराजित किया था? प्रकाश वर्धन ने पराजित किया था, ध्यान रखिएगा। हूण का राजा तोरमन को ओलिकारा राजा प्रकाश वर्धन ने क्या किया था? पराजित किया था। ऑप्शन में सी राइट आंसर है, सॉरी ऑप्शन में बी राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी, बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किस राजा ने करवाया था फ्रेंड? चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किस राजा ने कराया था? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे राजा राज प्रथम के द्वारा किया गया था, ध्यान रखिएगा। तंजावुर में जो बृहदेश्वर का मंदिर है इसका निर्माण जो करवाया गया था वो किसके द्वारा करवाया गया था? राजा राज प्रथम के द्वारा करवाया गया था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से किस अभिलेख में विधवा को जलाने का उल्लेख मिलता है? राइट आंसर ऑप्शन से जाएंगे भानुगुप्त का एरन स्तंभ शिलालेख में जो है फ्रेंड वो विधवा को जलाने का उल्लेख मिलता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, महमूद गौरी गुजरात के चालुक्यों द्वारा पराजित किया गया था, तो ये कब पराजित किया गया था? ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में किया गया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। देखिए महमूद गौरी जो है फ्रेंड इसे भारत में जो है कि मुस्लिम संप्रदाय का संस्थापक भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। इसी का गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसने बारह सौ छह में गुलाम वंश की स्थापना की थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, मार्स ऑर्बिटर मिशन का प्रक्षेपण यान डैश था।
तो right answer option number C हो जाएंगे, P S L V C twenty five था, ध्यान रखिएगा आप सभी, कौन सा था? P S L V C twenty five. अगला क्वेश्चन है, लेंस की शक्ति का एसआई डैश है। तो फिर आपको पता होंगे कि लेंस की शक्ति का एसआई मात्रक जो होता है वो क्या होता है? डायोप्टर होता है। Option number C right answer है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे लंबी तटरेखा है? तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए कि सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य जो है वो कौन सा राज्य है? गुजरात है, ध्यान रखिएगा। ये गुजरात का क्षेत्र है और इसकी सबसे लंबी तटरेखा है, ध्यान रखिएगा। समुद्र से ज़्यादा सीमा साझा करता है गुजरात। उसके बाद दूसरा नंबर पे कौन सा आता है? दूसरा नंबर पे आंध्र प्रदेश आता है, जो कि आंध्र प्रदेश ये क्षेत्र में पड़ता है, पूर्वी क्षेत्र में, ध्यान रखिएगा। और गुजरात जो है कि पश्चिमी क्षेत्र में है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे? गुजरात हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय हीरा संस्थान जो है फ्रेंड ये गुजरात में ही स्थित है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत में राष्ट्रीय आपातकाल कितनी बार घोषित किया गया है? राइट आंसर ऑप्शन में भी देंगे, तीन बार आपातकाल घोषित किया गया है भारत में राष्ट्रीय आपातकाल, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, जल शक्ति मंत्री कौन है? चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे, जल शक्ति मंत्री कौन है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे गजेंद्र सिंह शेखावत। फ्रेंड गजेंद्र सिंह शेखावत जो है ये जल शक्ति मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन का कारक नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे कर। देखिए कर जो है फ्रेंड वो उत्पादन का कारक नहीं है, ध्यान रखिएगा। उत्पादन का कारक क्या क्या है? पूंजी है, श्रम है, भूमि है, ध्यान रखिएगा ये उत्पादन का कारक है। पर कर क्या है? किसी भी सामान के आयात निर्यात पर लगाया जाता है, यानी कि बिक्री पर लगाया जाता है कर, टैक्स जिसे हम सभी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, पोषण की स्वपोषी मोड की आवश्यकता होती है। पोषण के स्वपोषी मोड की आवश्यकता होती है। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे कार्बन डाइऑक्साइड, जल, क्लोरोफिल और सूर्य के प्रकाश की होती है, ध्यान रखिएगा, बी राइट आंसर है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मांड लोक संगीत किस राज्य से संबंधित है?
तो देखिए मांड लोक संगीत जो है फ्रेंड ये किस राज्य का है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे, राजस्थान का संगीत है, ध्यान रखिएगा मांड लोक संगीत। तो याद रखिएगा किस राज्य का है, राजस्थान का है। उत्तर प्रदेश का सबसे फेमस लोक नृत्य जो है फ्रेंड वो कौन सा है? तो याद रखिएगा आप सभी कथक है, जिसे हम सभी शास्त्रीय नृत्य भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, शब्द का समूह गायन किससे संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे गुरु पूरब से संबंधित है शब्द का समूह गायन। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में पूना संधि कब हस्ताक्षरित किया गया था? तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए कि पूना संधि पर जो हस्ताक्षरित हुआ था वो किसके बीच में हुआ था? महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच में हुआ था, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएगा 1932 में हस्ताक्षरित किया गया था महात्मा गांधी जी और अंबेडकर के बीच में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक चेतन भगत द्वारा लिखी नहीं गई है? इनमें से कौन सी पुस्तक जो है फ्रेंड वो चेतन भगत की पुस्तक नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन में भी हो जाएंगे वाइज एंड अदरवाइज, ये चेतन भगत की पुस्तक नहीं है, ध्यान रखिएगा। जबकि making India awesome, one in the girl और उसके बाद रेवोल्यूशन 2020, ये सभी के लेखक कौन है? चेतन भगत है। वाइज एंड अदरवाइज पुस्तक जो लिखी गई है वो किसके द्वारा लिखी गई है? सुधा मूर्ति के द्वारा लिखी गई है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगले क्वेश्चन ये बन रहे कि निम्न में से कौन 15वीं शताब्दी में असम में वैष्णववाद के प्रमुख समर्थकों में से एक थे? देखिए बेटा, जितने क्वेश्चन आपको बता रहे हैं सारे टॉप लेवल का प्रश्न बता रहे हैं, आप हर क्वेश्चन को याद करने का जरूर कोशिश कीजिएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे शंकर देव को, ध्यान रखिएगा। प्रमुख समर्थकों में से एक थे कौन? शंकर देव थे, बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि निम्नलिखित में से कौन पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे महेंद्रगिरी। फ्रेंड महेंद्रगिरी जो है ये पूर्वी घाट का सबसे सर्वोच्च शिखर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। देखिए अनाईमुडी जो है फ्रेंड ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन भारत रत्न से सम्मानित नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे श्याम प्रसाद मुखर्जी को भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है, जबकि एम जी रामचंद्र को किया गया है, विनोबा भावे को किया गया है, मोरारजी देसाई को जो कि भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं फ्रेंड?
तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे 746 वाट होते हैं एक हॉर्स पावर में। अगला क्वेश्चन है, धातु जब तनु अम्लों के साथ अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है? चलिए बताएंगे आप सभी, धातु जब तनु अम्लों के साथ अभिक्रिया करती है फ्रेंड तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो राइट आंसर ऑप्शन में दीजिए हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती है, ध्यान रखिएगा आप सभी। Option number D right answer है हाइड्रोजन गैस। अगला क्वेश्चन है, long walk to freedom dash की आत्मकथा है। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे नेल्सन मंडेला की आत्मकथा है, ध्यान रखिएगा, बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, नागा अर्जुन सागर बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? डी राइट आंसर है कृष्णा नदी पर स्थित है नागा अर्जुन सागर बांध। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बीस हजार अंतर्राष्ट्रीय रन तक पहुंचने वाले सबसे तेज बल्लेबाज बन गए हैं? तो ये बना है विराट कोहली, ध्यान रखिएगा विराट कोहली बीस हजार अंतर्राष्ट्रीय रन तक पहुंचने वाला सबसे तेज बल्लेबाज बन गए हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा ब्रायोफाइट है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे काई। काई जो है फ्रेंड ये क्या है? ब्रायोफाइट पौधा है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन नहीं उगते हैं? तो देखिए भारत के किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन नहीं उगते हैं? तो ये पूर्वी घाटीय क्षेत्र में नहीं उगते हैं, जबकि पश्चिमी घाट, अंडमान द्वीप समूह और पूर्वोत्तर क्षेत्र में उगते हैं उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन। अगला क्वेश्चन है, दंडकारण्य में इंद्रावती सबरी नदियां किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये गोदावरी की सहायक नदी है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो किसका सहायक नदी है? गोदावरी की, बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, मणिपुर की मध्य घाटी में केंद्रित गैर अनुसूचित जनसंख्या कहलाती है। तो मणिपुर की मध्य घाटी में केंद्रित गैर अनुसूचित जनसंख्या क्या कहलाती है? तो इसे हम सभी मेतई कहते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी, क्या कहते हैं? मेतई, ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन ये बन रहा कि 2011 के जनगणना के अनुसार भारत के डैश राज्यों संघ शासित प्रदेशों की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की आबादी का प्रतिशत सबसे अधिक है।
तो ध्यान रखिएगा आप सभी, सबसे अधिक जो है वो है पंजाब और लक्षद्वीप का। तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे पंजाब और लक्षद्वीप का है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, जवाहर सुरंग डैश के पास स्थित है, बेनिहाल दर्रे के पास स्थित है जवाहर सुरंग। अगला क्वेश्चन है, बिहार के निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक विभाजन झारखंड के साथ अपनी सीमा नहीं करता है? तो डी राइट आंसर है मिथिला का मैदान जो है कि फ्रेंड वो क्या है, बिहार के भौगोलिक विभाजन झारखंड के साथ अपनी सीमा का साझा नहीं करता है, ध्यान रखिएगा। जबकि गंगा सोन जल विभाजन करता है, गंगा मैदान करता है, मगध मैदान करता है, तो ये सभी करता है, जबकि मिथिला मैदान नहीं करता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, 2011 में महिला साक्षरता दर के मामलों में भारत के 36 राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में बिहार का शीर्ष स्थान क्या है? तो ए राइट आंसर है 35 से, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, गंगा नदी की दियारा भूमि का नामांकन किससे संबंधित है? तो गंगा नदी की दियारा भूमि का नामांकन जो है ये संबंधित है दायरा से, option number D right answer है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड कि निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु बिहार के भौगोलिक संकेत जीआई के रूप में पंजीकृत नहीं है, जिसे हम सभी जीआई टैग भी कहते हैं। तो इनमें से कौन से भौगोलिक संकेत जीआई के रूप में पंजीकृत नहीं है फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे मूंगा रेशा नहीं है, ध्यान रखिएगा आप सभी। बिहार में मूंगा रेशा को जीआई टैग नहीं दिया गया है, जबकि जरदालू आम को दिया गया है, कटनी धान को दिया गया है, मगही पान को दिया गया है जीआई टैग। अगला क्वेश्चन है, बिहार में गंगा नदी में मिलने वाली सोन नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो इसका उद्गम जो होता है फ्रेंड वो अमरकंटक पठार से होता है, ऑप्शन में डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, संख्यात्मक रूप से बिहार की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति है, तो इसे हम सभी संथाल कहते हैं, ध्यान रखिएगा। बिहार में सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन सी है? संथाल। अगला क्वेश्चन है कि बिहार सरकार की ऑर्गेनिक कॉरिडोर योजना के साथ साथ जैविक खेती को किसके साथ बढ़ावा दिया जाएगा? तो बिहार सरकार के ऑर्गेनिक कॉरिडोर योजना के साथ साथ जैविक खेती को किसके साथ बढ़ावा दिया जाएगा? तो ए राइट आंसर है गंगा नदी के साथ में दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत के संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया था?
राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की प्रेरणा कहाँ से ली गई थी? तो बी राइट आंसर है फ्रांसीसी क्रांति से ली गई थी फ्रेंड। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित करता है? तो याद रखिएगा आप सभी, भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में जो वर्णित करता है संविधान की प्रस्तावना करता है। अगला क्वेश्चन है, संवैधानिक उपचार के अधिकार के अंतर्गत आता है। तो संवैधानिक उपचार जो है वो किसके अधिकार के अंतर्गत आता है? मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है, ध्यान रखिएगा। यहाँ से एक क्वेश्चन याद रखिएगा, मौलिक अधिकार यूएसए देश से लिया गया यानी संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, जो कि अनुच्छेद 12 से 35 तक है। भाग की बात किया जाए तो भाग 3 में है, संविधान के भाग 3 में रखा गया है इसे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद देवनागरी लिपि में हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में निर्धारित करता है? तो ये अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद 343। अनुच्छेद 343 क्या कहता है कि देवनागरी लिपि हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में वर्णित करता है। अगला क्वेश्चन है, पहली बार में आपातकाल की उद्घोषणा को सीमित किया जा सकता है। तो ये जो किया जा सकता है 6 महीने में किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। पहली बार जब आपातकाल लगेगा तो इसकी उद्घोषणा को सीमित किया जा सकता है 6 माह में, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री जहां इस तरह की व्यवस्था मौजूद है उसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ए राइट आंसर है राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति की जाती है। क्वेश्चन को समझिएगा, केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री जहां इस तरह की व्यवस्था मौजूद है इसकी नियुक्ति जो की जाती है वो राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। अगला क्वेश्चन है, संसद का व्यय किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है फ्रेंड? तो डी राइट आंसर है नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जनहित याचिका की अवधारणा कहाँ से उत्पन्न हुई? तो ये हुई है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए देश से हुई है। अगला क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति की अवैध हिरासत के मामलों में निम्नलिखित में से कौन सा रिट लागू होता है? तो ये होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट, ऑप्शन में ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, संवैधानिक प्रावधान डैश में संशोधन का प्रावधान दिया गया है। राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे भाग 20 अनुच्छेद 368 में है संवैधानिक प्रावधान, ध्यान रखिएगा आप सभी। संवैधानिक प्रावधान डैश में संशोधन करने का प्रावधान दिया गया है, तो ये भाग 20 अनुच्छेद 368 में दिया गया है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, भारत का रक्षा बलों के सर्वोच्च कमांडर हैं।
तो राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे भारत के राष्ट्रपति जो है वो क्या है, रक्षा बलों के सर्वोच्च कमांडर हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो चलिए आज के इतना ही। आज के इस क्लास में हमसे कुल 50 क्वेश्चन कवर किए। आज के क्लास कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज का ये क्लास अच्छा लगा, हेल्पफुल हो तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। जय हिंद।